असलाम अलेकुम जी यह हमारी रोटी बनाने वाली एक मशीन है इसकी मैंने 30 सेकंड की एक वीडियो अपलोड की थी कुछ दिन पहले और उस पे आल्मोस 13 मिलियन प्लस व्यूज आये थे और जादे था लोगों ने रिक्वेस्ट ये की थी कि वो 30 सेकंड की वीडियो में कंप प्रेट कैसे किया जाता है तो आज की इस वीडियो में आपको इस मेशीन का एक तुजी कंपलीट रिव्यू बताऊंगा कि ये मशीन कैसे अपरेट होती है और इसमें क्या-क्या फीचर जाते हैं तो सबसे पहले आपको दिखाएंगे कि इसके उपर ये डेड़ बर आप इसका प्लग करते हैं नॉर्मल इसका थी इश्यू वाला प्लाग होता है और स्टाट करते हैं इसके तीन जो उपर वाले पॉर्शन से इनमें से सब पहले जो एक पॉर्शन है वह आटे के लिए जैकरीब से दिखा रहें आपको ये बड़े वाला इसमें आठा आता है और यह जो portion है इसमें हम पानी fill up करते होते हैं और इसको पानी से हम completely fill up कर देंगे यहां तक और जो तीसरा portion आपको यह साथ में चोटा नजर आ रहा रहा है यह cooking oil के लिए होते हैं इसमें आइल हमने आलरीडी इसमें डाल के रखा हुआ और आठा भी हमारे पास आलरीडी इसमें डाला हुआ अब इसको start करने के लिए चुक्य आलरीडी प्लागें हुई थी तो start के लिए यह बटन आज टच अपरेटड़ यह मशिन हैं इसको आपने सिर्फ ऑपरेट करना होता है तो आपके पास उड़ल में यह चीजि해서 आजाती है आपने पहले बनाना किया रोटी बनानी है पूरी बनानी है यह पिजर की बनानी में बहले अपने रोटी की सवीचिन कर लिए इसकि बाद इसका इसका इõ डाया और है नॉर्मल चक्की का या डिफरेंट आटे की कंपनीज हैं हमारे पास जो भी आटा था हमने वह वाला स्लेक्ट कर लिया आप कोई भी आप कोई भी जो है आटा है वो यूज कर सकते हैं कोई खास आटे की जरूरत नहीं है कि खास किसी किसम का जो पैकिंग में आतो वही आटा होता है कि आपने रोटी की थिकनेस कितनी रखनी है कि मोटाई कितनी होनी चाहिए मोटाई का लेवल आप जहां से यह बाहर है हमने इसको थर्ड लेवल तक रोटी की थिकनेस जो है वो स्लेक्ट कर ली अब रोटी का रोटी की जो क्रस्ट रोटी वो क्रिस्पी चाहिए तरा इसका टाच है यहां से रोटी 0 by 1 का मतलब यह आपने रोटी सिलेक्ट करनी है कि आप कितनी बनाना चाहरे हैं हम पहले में हम दो रोटी सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यह जो इरिया है यह की टच करेंगे तो यह मशीन जो प्ले हो जाएगी इसका टर्निंग वान जो टाइम प्रियुड वह आल्मुस्ट फाइव मिनिट है और एक रोटी तकरीबन यह 60 सेकंड में जानी कि इसके टीया के अवेलेबल और प्रोडक्शन इसकी स्टाइट हो जाएगी तो यहां से नजर आएगा और यहां से फिर इसकी रोटी बनना शुरू हो जाएगी तो हम उसके बाद आपको दिखा किरो टी कैसे निकल रही है बन जे चैनि पकना स्टाइग हूगी है यह दो इतनी प्यारी मज़ेदार रोटी सी बन के तयार आ गए और बिलकुल कम्प्लीटली ये गोल है साइज में पकी भी मुकमल तोर पे बिलकुल और इसका साइज जो होता है नॉर्मली इतना सही होता है ये तकरीबं 6 बचे की एक रोटी आती है बन दी कि अधर आता है वहता है थाज माट दूस्टाइ ये पूल दूडली सी बन के लिए येर दो म हैं जो कली मुकमल वेदाने टेर रोटी माट अजली जली आता है खिल्यारी वी घटा वंत दूली एट वन गाट रोटी माट टो दो नहीं पाटी माट टो लूजा है